So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं BHEL के बारे में। सो गाइस, BHEL में अगर देखा जाए तो कल के कुछ लेवल्स हैं जो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि यहाँ पर एक बड़ा टारगेट भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो गाइस यहाँ पर BHEL को लेकर काफ़ी कुछ बातें इस वीडियो में होगी, तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं BHEL के ऊपर। सो गाइस बात कर रहे हैं BHEL की, और यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि अगर आप देखोगे तो इसे हम एक बेयरिश पैटर्न कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक inverted pole and flag type pattern बन रहा है। यहाँ पर बिल्कुल आप देख सकते हो गाइस एक पॉल क्रिएट हो रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक फ्लैग क्रिएट हो रहा है, तो फॉल एंड फ्लैग पैटर्न यहाँ पर ऑलरेडी बन रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक बड़ा फॉल देखने को मिला, अपसाइड डाउन मोमेंटम है स्टॉक में। बट गाइस यहाँ पर अगर देखें तो एक वी शेप रिकवरी भी स्टॉक्स में हमें देखने को मिलती है, मार्केट में हमें देखने को मिलती है, तो यहाँ पर भी वो पॉसिबल है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो इन पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक नीचे आया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर ऊपर गया, फिर नीचे, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में ऑलरेडी चल रहा है। तो ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का जो टारगेट है वो ईजी तरीके से अचीव होने वाला है। सो गाइस यही अगर देखें तो स्टॉक में इस पर्टिकुलर लेवल पे एक सपोर्ट है, सपोर्ट लेके स्टॉक अच्छा ऊपर गया, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर एक सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक ने हाई लगा, फिर यहाँ पर आया। तो गाइस जितनी भी बार स्टॉक यहाँ पर आया है एक सपोर्ट लेके आया है, एक अच्छा टारगेट स्टॉक ने यहाँ पर दिया है। यहाँ पर एक हाई लगा अच्छा स्टॉक ने, फिर ऊपर गया, एक नया हाई क्रिएट किया, फिर ऊपर गया, एक नया हाई क्रिएट किया, तो यहाँ से भी एक नया हाई क्रिएट हो सकता है। तो गाइस बिल्कुल आपको रेडी रहना है। एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे अगर आप देखोगे तो स्टॉक यहाँ से सपोर्ट लेके अच्छा ऊपर गया था, और यहाँ पर अगर देखें ऊपर जाने के बाद स्टॉक नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर रिजेक्शन अस्सी रुपये के लेवल पे। तो गाइस अस्सी रुपये के लेवल से रिजेक्शन लेके स्टॉक नीचे की ओर आया है। यहाँ पर सपोर्ट लिया स्टॉक ने, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, ब्रेकआउट स्टॉक में मिला, तो सस्टेन करके इजीली एटी रुपीज़ के अराउंड का टारगेट स्टॉक अचीव करके दे सकता है गाइस। तो बिल्कुल यहाँ पर लेवल शानदार है, स्टॉक में बड़े मोमेंटम्स आ सकते हैं, अच्छे लेवल्स अचीव हो सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे, कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की हम बात कर लेते हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े देखें तो 78% जो लोग हैं गाइस यहाँ पर बाय करने के लिए स्टॉक में कह रहे हैं, इलेवन परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में सेल करने के लिए कहा जा रहा है, और इलेवन परसेंट लोगों की ओर से यहाँ पर स्टॉक में होल्ड करने के लिए भी कहा जा रहा है। तो बायर्स और होल्डर्स को अगर आप मिला दोगे तो यहाँ पर अगर देखें तो 89% लोग स्टॉक में पॉजिटिव हो जाते हैं। वही बात करें वॉल्यूम स्टॉक में एक करोड़ से ज़्यादा की डिलीवरीज आज उठाई गई है, कल भी वही वॉल्यूम देखने को मिला था। आज अगर देखें तो 53.05 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक ओपन हुआ था, 53.50 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक ने एक अच्छा हाई लगाया था। 52.50 रुपीज़ के अराउंड का लो भी है। मार्केट कैप स्टॉक का 18.56 थाउजेंड करोड़ का है, पी रेशियो 26.23 का। और वही बात कर ले BHEL की, यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। यहाँ पर देखोगे तो स्टॉक 53.25 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। 20 पैसे तक की एक अच्छी बढ़त देखने को मिली है 0.38% के हिसाब से। तो गाइस यहाँ पर स्टॉक को लेकर काफ़ी कुछ बातें हो गई है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.